इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Article 243 ZA के बारे में। ये बताता है Municipalities का इलेक्शंस के बारे में। तो इस आर्टिकल के अंदर ये बताया जा रहा है कि जो भी इलेक्शन होगा Municipalities का वो किसके निर्देश के अंतर्गत होगा, किसके संरक्षण के अंतर्गत होगा, तो वो स्टेट इलेक्शन कमीशन के अंतर्गत होगा। स्टेट इलेक्शन कमीशन उसका जिम्मेदारी लेगी पूरा इलेक्शन करवाने का। और स्टेट इलेक्शन कमीशन में क्या होंगे, तो एक स्टेट इलेक्शन कमिश्नर होंगे जिसको खुद गवर्नर अपॉइंट करेंगे। और स्टेट इलेक्शन कमीशन के पास ये पावर होगा कि वो अगर उसको लगे, स्टेट इलेक्शन कमीशन को अगर लगे कि मेरे पास कम आदमी है इलेक्शन करवाने के लिए, तो वो राज्य से इलेक्शन करवाने के लिए और आदमी मांग सकते हैं, पैसे मांग सकते हैं वगैरह वगैरह। तो स्टेट इलेक्शन कमीशन के पास पूरा पूरा पावर है कि वो Municipalities का इलेक्शन करवा सकती है, ठीक है। और दूसरा इसमें प्रोविज़न ये है कि अगर स्टेट का लेजिस्लेचर, अगर राज्य का जो विधानसभा, विधान परिषद या विधायिका जिसको कह सकते हैं, वो अगर चाहे तो कानून के तहत Municipalities का इलेक्शन में चेंजेस ला सकती है। जैसे रिजर्वेशन कर सकती है कि 33% औरत लोग के लिए रिजर्वेशन हो जाए, वुमेन के लिए रिजर्वेशन हो जाए, या फिर 50% मर्द के लिए रिजर्वेशन हो जाए। तो अगर राज्य अगर चाहे तो विधायिका के तहत कानून बना करके Municipalities के जो इलेक्शन है उसमें चेंजेस ला सकती है, ठीक है। तो Article 243 ZA यही था। आ, अच्छा, एक मतलब ऐसे ही बस दिमाग में ये आया कि अगर राज्य चाहे तो विधायिका के तहत कानून बना करके Municipalities में 50% बच्चों के लिए रिजर्वेशन कर सकती है। <laughs> मतलब जो 18 से एबव हो और 21 से लेस हो, तो मतलब ये भी किया जा सकता है। बट ये था Article 243 ZA एंड बस इसमें इतना ही। एंड आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा। देन लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो चैनल को, and thank you very much.